एक बार इस तरह भी बना करके देखिए लौकी के सॉफ्ट स्वादिष्ट कोफ्ते कि घर में सभी तारीफ़ करते रह जाएंगे। नमस्ते, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल cookingtasty में। गाजर के हलवे की मिठास के बाद मैं लेके आई हूँ आप सभी के साथ एक बहुत ही यूनिक रेसिपी, अच्छी रेसिपी और सभी को भाने वाली रेसिपी, लौकी के कोफ्ते की रेसिपी, स्वादिष्ट रसीली जायकेदार रेसिपी। यहाँ पर हमने लौकी को कद्दूकस करने के बाद जितना भी एक्स्ट्रा जूस था वह निचोड़ लेते हैं, जिससे कि बेसन कम लगता है। तो इस तरह हमने तैयारी कर ली है कोफ्ते बनाने की। यह एक्स्ट्रा जितना भी पानी था निकल गया है। मसालों में हम तैयारी करते हैं टमाटर, प्याज, अदरक, लहसुन के साथ। यहाँ पर सभी हमने तैयारी कर ली है। हरा धनिया भी लिया है, हरी मिर्च, उसको हम बारीक बारीक कट कर देंगे, कोफ्तों में मिलाएंगे। और इसके अलावा हमने यहाँ पर लिया है बेसन और थोड़ा सा हमने यहाँ पर कॉर्न फ्लोर लिया है, मक्की का आटा या फिर मैदा भी ले सकते हैं। बेसिक मसाले, इसके अलावा हल्दी, मिर्च, धनिया। यहाँ पर हमने गरम मसाला लिया है और थोड़ा सा हींग के साथ भुना हुआ जीरा का हमने यूज़ किया है। अब हम इसमें हरी मिर्ची, हरा धनिया जो हमने बारीक बारीक कट करके रखा था उसको अच्छी तरह से मिलाते हैं। और अब हम इसमें ऐड करेंगे बेसन। बेसन इस तरह से डालेंगे जितनी हमको ज़रूरत होगी। थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर, इसकी जगह अगर ना हो तो मैदा भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करते हैं स्वाद के अनुसार नमक, वही बेसिक मसाले, हल्दी, हरी मिर्च, धनिया पाउडर, हरी मिर्च के बाद धनिया पाउडर ऐड करते हैं। इसके अलावा गरम मसाला और हमने इसमें एक्स्ट्रा ऐड किया है भुना हुआ जीरा, इसको कम ही डालेंगे। और यह सभी मसालों डालने के बाद हम अच्छी तरह से मिक्स करते हैं। इस तरह मिक्स करेंगे कि हम पकोड़े बना सकें। अगर बेसन कम हो तो बेसन को हम बाद में और ऐड करेंगे। इसीलिए तो कद्दूकस करने के बाद एक्स्ट्रा जो जूस है हमने निकाल दिया था ताकि बेसन कम लगता है। अभी हम देखेंगे कि पकौड़े बनते हैं या नहीं। इस तरह अगर हमको लगता है कि थोड़ा और ज़रूरत है तो और हम बेसन उसमें ऐड करते हैं। इस तरह करीब हमने 5 या 6 स्पून बेसन, टेबल स्पून हम इसमें डाल दिया है। अच्छी तरह से मिक्स करते हैं, बनाकर देखते हैं कि पकौड़ों के लायक पेस्ट बना है या नहीं। बीच बीच में हम देखते रहेंगे कि कैसा तैयार हुआ है।
तो देखिए हमने जो बचा हुआ बेसन था वह भी डाल दिया है। करीब 6 स्पून इसमें हमने बेसन ऐड किया है। और हाँ, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, ताकि मैं आने वाले समय में और भी इसी तरह के यूनिक वीडियो बना सकूं। तो देखिए पकोड़े कोफ्ते बनने के लिए तैयार है। इस तरह हम पहले गोले बनाकर रख देंगे ताकि तलने के लिए आसानी हो जाएगी। हमने यहाँ पर कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। टेस्ट करके देखते हैं कि तेल गरम हुआ या नहीं। बहुत अधिक हाई फ्लेम पर हम कोफ्तों को नहीं तलेंगे, मीडियम फ्लेम पर हम कोफ्तों को डीप फ्राई करेंगे। तो एक एक करके हम कोफ्तों को तेल में डालते हैं और सुनहरा बादामी रंग आने तक डीप फ्राई करते हैं। ये कोफ्ते ऐसे भी खाने में बहुत ज़्यादा tasty होते हैं, जिसे हम चाय के साथ भी स्नैक्स की तरह खा सकते हैं। तो बहुत ही tasty tasty कोफ्ते हम बना करके तैयार कर रहे हैं। तो देखिए अब अच्छी तरह से रंग आ गया है। अब हम इनको एक प्लेट में निकालते हैं। देखा ना कितना अच्छा सुनहरा रंग आ गया है और दिखने में भी स्पॉन्जी हैं, खाने में तो कितने ही tasty रहेंगे, क्या कहने ही क्या, लाजवाब। और इसी तरह से हम एक और ट्रिप फ्राई करेंगे कोफ्तों के। और हाँ, सेकेंड ट्रिप बनाने से पहले इस तरह हम पहले गोले बनाकर तैयार कर देते हैं ताकि कोफ्ते हम आसानी से फटाफट डालते हैं। तो इन कोफ्तों को हम खा सकते हैं नान के साथ, रोटी के साथ, पराठे के साथ और तरीदार कोफ्तों की सब्जी या करी चावल के साथ खाने में तो इतना tasty होती है कि वह मुंह में पानी आ जाता है। यहाँ तक देखते देखते भी अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ रहा है, यह वीडियो लंबा ज़रूर है लेकिन एक रेसिपी भी तो यह इतनी ही स्वादिष्ट है कि थोड़ा इंतज़ार तो करना ही पड़ता है, बनाने में मेहनत भी लगती है और फिर वीडियो एडिटिंग सब कुछ करने के बाद टाइम लगता है यार। तो बात ऐसी है ना, इसीलिए झट से सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए। तो देखिए बातों ही बातों में बन करके तैयार हैं लाजवाब tasty कोफ्ते। और हाँ, ये वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा और वीडियो देखने के बाद आप कमेंट सेक्शन में कमेंट ज़रूर करिएगा कि आपको यह मेरा वीडियो कैसा लगा। अगर कुछ कमी कसर रह गई हो तो बेझिझक आप बोल सकते हैं, कह सकते हैं, ताकि मैं आने वाले और भी वीडियो में अपनी गलती का सुधार कर सकूं। सुधार से ही तो इंसान सीखता है।
मुझे तो वो इंसान बहुत अच्छे लगते हैं जो मेरी कमियों को गिनाते हैं। इस तरह कोई कमियां गिनाता है, कमियां बताता है तो मैं धीरे धीरे उन कमियों का सुधार करती हूँ। इस तरह एक आप मनोवैज्ञानिक का काम करेंगे अगर मेरी गलतियों को बताएंगे। और हाँ जी हाँ, अगर कुछ अच्छा भी लगता है तो आप ज़रूर बनाइए, जिससे हमारा उत्साह और बढ़ता है और अच्छा वीडियो बनाने का हमको मन करता है। तो अब दूसरा भाग शुरू होता है। हमने एक कढ़ाई ली है, उसमें हम तेल में जीरा राई डालते हैं, थोड़े से हम इसमें हरी मिर्ची डालते हैं और तेज़ पत्ता डालते हैं स्वाद के लिए। और जो हमने प्याज रखे थे उसका हमने पेस्ट बना दिया था, पेस्ट को भी ऐड करते हैं। अच्छी तरह से हम उसको फ्राई करते हैं, पकाते हैं ताकि वो कच्ची स्मेल निकल जाए। इसमें हम थोड़ा सा ऐड करेंगे हींग और उसको भी अच्छी तरह से भूनेंगे, क्योंकि हमने काफ़ी तेल का इसमें यूज़ किया है कोफ्तों को तलने के लिए, तो हींग डालने से काफ़ी अच्छा रहता है डाइजेशन के लिए। थोड़ा सा वही मसाले, हल्दी स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक के बाद हरा धनिया, सूखा धनिया का हम पाउडर डालते हैं और गरम मसाला हम डालेंगे। भुना हुआ जीरा भी जो हमने पीस के रखा था वह भी थोड़ा सा ऐड करते हैं और थोड़ा सा हम नमक और ऐड करेंगे क्योंकि हम इसमें पानी डालते हैं। इसके अलावा हम इसमें ऐड करते हैं जो हमने टमाटर पीस के रखे थे ग्रेवी के लिए, उसको ऐड करते हैं। अच्छी तरह से थोड़ा फ्राई करेंगे और हम स्वाद को और भी ज़्यादा tasty बनाने के लिए इसमें हम एक और चीज़ डालेंगे, वह है थोड़ा सा चीनी। अब हम इसमें डालते हैं जिससे स्वाद और भी बढ़ जाता है। इस तरह कोई भी अगर हम करी बनाते हैं उसमें थोड़ा सा हम डालते हैं शुगर तो स्वाद बढ़ जाता है। और जो हमने कोफ्ते बनाए थे करी को अच्छा बनाने के लिए, गाढ़ा बनाने के लिए 3-4 कोफ्तों को हमने इस तरह स्मैश कर लिया है, क्योंकि इसमें कॉर्नफ्लोर भी है, बेसन भी है। इस तरह चूरा करने से ग्रेवी बहुत अच्छी गाढ़ी बन जाती है। चाहो तो इसमें काजू को भिगा करके भी पीस सकते हैं, उससे टेस्ट भी अच्छा आता है और ग्रेवी काफ़ी गाढ़ी भी बन जाती है। तो इस तरह से अच्छी तरह से मसालों को हम अच्छी तरह से पकाते हैं और बहुत अच्छा मसाला तैयार करते हैं कोफ्तों के लिए। जी हाँ, वीडियो को पूरा देखिए और कमेंट तो आपको लिखना ही है, आपके कमेंट का हमको इंतज़ार रहेगा।
और हाँ, करी का अच्छा लाल रंग आने के लिए कश्मीरी लाल मिर्च का हम आप यूज़ कर सकते हैं। हम लोग मसाले थोड़ा कम खाते हैं तो मैंने यूज़ नहीं किया है, क्योंकि हम घर में खाने के लिए ही बना रहे हैं। अब हम इसमें ऐड करते हैं पानी। पानी हम इसमें ज़्यादा डालते हैं और अच्छी तरह से उबालते हैं, क्योंकि हम पानी इसमें जब ज़्यादा डालते हैं तो कोफ्ते पानी को सोख लेते हैं। तो इसीलिए हम अभी आपको लग रहा होगा कि इतना सारा पानी डाल दिया, लेकिन जब कोफ्ते बन करके तैयार होते हैं, कोफ्ते पानी को सोख लेते हैं तो इतना पानी नहीं दिखता है। फिर भी हम इसको करीब 5-7 मिनट के लिए अच्छी तरह से बॉईल करते हैं। अब हम इसमें एक और सब्जी मसाला ऐड करेंगे। ये मैंने सीक्रेट रखा था क्योंकि जो यहाँ तक वीडियो देखेगा उसको ही ये सीक्रेट चीज़ पता लगेगी। सब्जी मसाला मिलता है, वह डालने से काफ़ी अच्छा स्वाद और बढ़ जाता है। और अब बॉईल होने के बाद अब हम इस टाइम पर ऐड करेंगे इसमें कोफ्ते। तो हम एक एक करके कोफ्तों को डालते हैं और करीब 5 या 7 मिनट तक अच्छी तरह से फिर से बॉईल होने देंगे। सच में बहुत खुशी होती है जब हमारी यूट्यूब फैमिली बढ़ती है। मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई थी जिस दिन मेरी यूट्यूब फैमिली में 100 सब्सक्राइबर बने थे और 500 बने। अब बहुत ज़्यादा मुझे खुशी होएगी जब मेरी यूट्यूब फैमिली 1000 सब्सक्राइबर पूरे हो जाएंगे और मेरी फैमिली 1000 सब्सक्राइबर की हो जाएगी। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सपोर्ट करने के लिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए। आपकी वजह से ही मैं यहाँ तक पहुँच पाई हूँ। बस ऐसे ही और भी शेयर करिए। बस आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। तो अब हम कोफ्तों में सजाने के लिए, स्वाद के लिए डालते हैं धनिया। तो देखिए बन करके तैयार है कोफ्ते, बहुत ही लाजवाब। थोड़ी सी ठंडे होने के बाद यह करी थोड़ी ग्रेवी गाढ़ी हो जाती है और इन कोफ्तों को हम खा सकते हैं पराठों के साथ, नान के साथ, रोटी के साथ और चावल के साथ, तो और भी स्वादिष्ट। तो इसी तरह आप भी बनाइए, खाइए, खिलाइए, खुश रहिए और खुशियाँ को बांटिए। जीवन में खुशियाँ हो तो बस और क्या ही चाहिए। आप सभी का बहुत बहुत तहे दिल से फिर और एक बार मैं धन्यवाद देती हूँ। आपको यह मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, ताकि आने वाले समय में मैं इसी तरह से अच्छे अच्छे वीडियो बना सकूं और हाँ, अपनी गलती का सुधार कर सकूं। Thank you for watching, thank you so much.